नमस्कार दोस्तों, Aarogya में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा भाटिया। दोस्तों, निरोगी शरीर पाने के लिए एक सही चिकित्सा पद्धति के चुनाव के साथ साथ हमारा खुद का विश्वास भी बेहद ज़रूरी होता है। जी हाँ, एक तरफ जहां चिकित्सक के मन में विश्वास होना चाहिए अपने चिकित्सा के प्रति, तो वहीं रोगी को भी दृढ़ विश्वास हो अपने चिकित्सक के प्रति, तभी चिकित्सा में भी सफलता मिलती है। हमारे Vaid Deepak Kumar जी के विश्वास और उनके अथक प्रयासों का ही परिणाम है कि उन्हें ऐसे रोगियों की चिकित्सा करने में भी सफलता मिली है जिन्हें बाहर ला इलाज घोषित किया जा चुका था। ये आदर्श चिकित्सा आपको भी मिल सकती है Haridwar कनखल में स्थित Adarsh Ayurvedic Pharmacy में। तो चलिए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं Haridwar कनखल के जाने माने Vaid Deepak Kumar जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Aarogya में।
नमस्कार।
प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं आपके ही एक पेशेंट के साथ।
जी।
मेरा नाम शशि देवी है। मेरे पति को सिर में ट्यूमर था। हमने उसे देहरादून में दिखाया पर उसे कोई आराम नहीं हुआ। फिर हमने और कहीं भी दिखाया तो कोई आराम नहीं हुआ। फिर हम वैद्य जी के पास आए। हमने इन्हें यहाँ दिखाया तो इन्हें बहुत ज़्यादा आराम मिला और डॉक्टर ने Treatment भी बहुत अच्छे से देखा, उन्हें अच्छे से किया और अब मेरे पति को आराम है।
देहरादून से श्रीमती शशि देवी जी और इनके हस्बैंड को सिर में ट्यूमर था। कहीं ना कहीं ये बहुत घातक बीमारी है। तो जब आपके पास आए, ये पहले क्या एलोपैथिक Treatment ले चुके थे और किस कंडीशन में आपके पास आए?
ऋचा जी, इनके सिर में गांठ के कारण बहुत भयंकर दर्द होता था और इतना असहनीय दर्द होता था कि ये परेशान हो जाते थे। देहरादून में इन्होंने काफ़ी Treatment लिया, कोई आराम नहीं लगा। डॉक्टर्स ने इनको ऑपरेशन की सलाह दी थी। तब किसी ने इनको मेरे बारे में बताया, ये मेरे पास आए। मैंने इनको कुछ समय के लिए Treatment चलाया और Treatment चलाने पर इनको लाभ मिला। शुरू में इनको इतना विश्वास नहीं था क्योंकि डॉक्टर्स ऑपरेशन बोल चुके थे। अक्सर हमारी मानसिकता ये बन जाती है कि जो डॉक्टर्स ने कहा वो बिल्कुल सही है, लेकिन जब इनको आराम लगा तो इन्होंने कंटिन्यूटी में फिर इलाज चलाया।
और सिर में गांठ बनने के लिए मैं इतना ही कहूंगा, दूषित शोणित जहर से रसोली ग्रंथि कहाए, शरीर में बढ़ती जलन यह लक्षण दिखलाए। नेत्र लालिमा युक्त हो, बढ़े रक्त यदि अंग, रोगी मूर्छित हो अधिक, होती निंद्रा भंग। इसमें बेहोशी सी भी आती है और नींद उचट जाती है, आंखों में बहुत ज्यादा जलन रहती है और सिर में बहुत दर्द इनको रहने लगा था, जिसके निवारण के लिए Ayurveda में कुछ दवा बहुत अच्छी है। उनमें से एक कांचनार गुग्गुल छोटी सी दवा है, लेकिन इसके बहुत अच्छे फायदे हैं। ये शरीर में कहीं भी गांठ हो, ट्यूमरस सेल्स हो या Cancer सेल्स हो या थायराइड बढ़ रहा हो या बॉडी का कोई ऑर्गन ठीक प्रकार से काम ना कर रहा हो, बढ़ रहा हो, जैसे कि थायराइड और प्रोस्टेट ग्लैंड्स। अक्सर 50 के बाद आम इंडियंस में प्रोस्टेट ग्लैंड्स बढ़ जाते हैं, उसमें भी ये बहुत अच्छा कार्य करता है। मैंने इनको कांचनार गुग्गुल और इसके साथ भैषज्य रत्नावली की एक दवा है लोह रसायन। ये बॉडी का एक्सेस ऑफ फैट तो रिड्यूस करता ही है, साथ में यदि शरीर में कोई गांठ हो उसको घटाने में भी बहुत अच्छा इसका कार्य है। चाहे प्रोस्टेट बढ़ रहे हो, चाहे थायराइड बढ़ रहा हो या बॉडी के अंदर कोई रसोली बन रही हो। और तीसरा एक Ayurveda की दवा है वृद्धिवाधिका वटी। वैसे तो इसके बारे में लिखा है कि ये हर्निया में और हाइड्रोसिल में बहुत अच्छा कार्य करती है, लेकिन इसको मैंने अपने चिकित्सक अनुभव में देखा कि प्रोस्टेट बढ़ रहा हो या थायराइड बढ़ रहा हो या बॉडी में कोई ग्रंथि बढ़ रही हो, उसमें भी ये बहुत अच्छा कार्य करती है। और कांचनार पेड़ की छाल यदि हम इसका चूर्ण बना लें, 10 ग्राम पानी में उबालकर सेवन करें, इसको पिएं तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है। बहुत से लोगों को कांचनार छाल क्वाथ लेने पर थोड़ी सी दिक्कत लगती है, उन लोगों को मैं कहता हूं कि आप एक एक चम्मच इसका चूर्ण सेवन कर लें, लेकिन इसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट उबालकर छान कर पीने से है। इसके लिए मैं इतना कहूंगा, कांचनार त्वक क्वाथ कर दे लोह रसायन प्रतिवास, वृद्धिवादी का मधुमिश्री पिया, रसोली ग्रंथि का नाश।
लोह रसायन और वृद्धिवादी का कांचनार के क्वाथ के साथ इनमें दो बार दो दो गोली शहद और मिश्री मिलाकर पीने से, सेवन करने से रसोली का नाश होता है। मैंने इनको ये प्रयोग में दी, इनको दर्द में भी फर्क पड़ा और इनकी जो गांठ थी उसमें भी इनको बहुत लाभ मिला। सिर में अत्यधिक दर्द रहता था, उसके का, उसके लिए मैंने इनको अश्वगंधा घन दो दो गोली सेवन के लिए दी और साथ में षड बिंदु तेल दोनों नसिका में तीन तीन बूंद डालने के लिए कहा, इन्होंने डाली तो सिर के दर्द में भी इनको काफी आराम मिला। उस गांठ के कारण इनको हाथ पैरों में झंझनाहट और दर्द रहता था, उसके लिए मैंने कहा कि आप महानारायण तेल की मालिश करें। इन्होंने मालिश करी तो इनको सब चीजों में बहुत लाभ मिला। आपने देखा, भगवान के आशीर्वाद से अब ये काफी स्वस्थ है।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है आरोग्य में। मैं हूं आपके साथ ऋचा भाटिया और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं Haridwar कनखल के जाने माने Vaid Deepak Kumar जी। और वैद्य जी आइए सबसे पहले देखते हैं अभी फिलहाल कौन से आपके पेशेंट हैं हमारे साथ।
जी
नमस्कार, मेरा नाम संगीता शर्मा है। मैं जगजीतपुर की रहने वाली हूँ। मैं काफ़ी टाइम से सर्वाइकल से और डिप्रेशन से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। आ, मेरा मन नहीं लगता था, ना घर के काम में, ना किसी से बोलना, ना चालना। एक तरीके से कह सकते हैं कि मैं अपने घर में कैद हो चुकी थी। लेकिन हमारे साथ में हमारे जो पड़ोसी रहते हैं उन्होंने हमें बताया कि क्या बात है। मैंने उनको बोला कि इस तरह से मैं परेशान हूँ, तो उन्होंने मुझे बोला आप परेशान मत हो, आप वैद्य दीपक जी कुमार जी को दिखाएं। मैं वहाँ गई और मैं उनसे मिली, मैंने उनको अपनी सारी प्रॉब्लम बताई, तो उन्होंने मुझे हिम्मत दी और कहा कि आप इतना टेंशन मत लो, ये ऐसी कोई बात नहीं है और आप यहाँ से कंटिन्यू जो दवाई खाओगे आप उसको कंटिन्यू लेना, आपको फ़र्क पड़ेगा। मैंने आ, उनकी दवाइयाँ ली और कंटिन्यू खाई तो मुझे फ़र्क पड़ा और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला और मैंने बहुत अच्छा फील किया। और अब मैं हर जगह आती हूँ जाती हूँ तो मुझे ऐसी कोई टेंशन नहीं है। दीपक वैद्य जी बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा Treatment करते हैं।
Haridwar से संगीता शर्मा जी, जिनको सर्वाइकल भी था और डिप्रेशन भी था, तो किस तरह से आपके पास आए, क्या आपने इनको Treatment दिया और जब आपके पास आए किस कंडीशन में थे ये?
ऋचा जी, सर्वाइकल एक ऐसी बीमारी है जो हमारे देश में बहुत तेजी से बढ़ रही है। लेटकर टीवी देखना अक्सर मैं देखता हूँ कि मुख्य कारण इसका ये बनता है और बहुत से लोग लेट करके चैटिंग मोबाइल पे करते हैं। दूसरा इसका मुख्य कारण ये है। तीसरा, जो लोग कंप्यूटर पर बहुत ज़्यादा कार्य करते हैं उनको ये मान के चलो कि समस्या गिफ्टेड है।
तीसरा, जो बहुत सॉफ्ट गद्दे पे सोएं उनको यह बीमारी अक्सर सताती है। चौथा, जो बहुत मोटा गद्दा प्रयोग करें या खाट पर सोएं या ढीले पलंग पर सोएं, तब भी ये बीमारी बहुत तेजी से बढ़ती है। ऊंचो नीचो स्थानक होई, बाकी गति सु देखे कोई, आसन ऊपर तिरछो दिखे, शयन माही सिर वक्र विशेखे, इन कारण करी वायु जो बढ़े, पश्चात भाग गिरी वा पर चढ़े, मन्या देश वहे जाते, मन्या स्तंभ कहे ताते। मन्या स्तंभ यानी कि सर्वाइकल। और यह बीमारी बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे लेटने पर, जैसा कि मैंने अभी बताया, इस तरह ये डेवलप होती है। दूसरा, कभी-कभी हमारे दिमाग में बहुत ज़्यादा तनाव बढ़ जाता है, जिसके कारण अक्सर मानसिक अवसाद, जिसको डिप्रेशन कहते हैं, क्लिक करता है। और डिप्रेशन हो और साथ में सर्वाइकल हो तो सिर में दर्द निश्चित रूप से होता ही है। सिर में दर्द, शरीर में काम करने की इच्छा ना होना और बेचैनी महसूस होना, साथ में नींद इसमें डिस्टर्ब होती ही है और अक्सर पेट में होलसी घबराहट सी उल्टी की बेचैनी लगती है। इसके लिए कुछ दवाई ऐसी हैं जो बहुत अच्छा कार्य करती हैं, जैसे कि मनोहर बूंद रामफल वटी, शिलाजीत वटी और दशमूल घन वटी। ये तीनों किसी भी प्रकार का वात हो उसमें बहुत अच्छा कार्य करती हैं। सर्वाइकल में तो मनोहर बूंद रामफल वटी अपना चमत्कार दिखाती है सर्वाइकल में, और साथ ही साथ चिकनगुनिया के दर्द में ये बहुत अच्छा कार्य करती है। और डिप्रेशन में एक Ayurveda की बहुत अच्छी दवा है ब्राह्मी वटी, जिसके सेवन से मानसिक अवसाद तो दूर होता ही है और नींद भी डेवलप होने लगती है। एक मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी कहा था, एक चाय हम बनाते हैं रिलैक्सिंग चाय, जिसके अंदर आंवला, अश्वगंधा, बहेड़ा, सौंफ, ब्राह्मी, बच, हरितकी, मुलहटी, वन तुलसी, तुलसी और पुदीना, इसके द्वारा ये निर्मित है। इसके सेवन करने से मानसिक अवसाद यानी कि डिप्रेशन ये तो दूर होता ही है, साथ ही साथ हमारा नींद भी डेवलप होती है। सर्वाइकल के लिए दशमूली का क्वाथ करीजिए, शिलाजीत वटी संग राम फल को लीजिए, मन्या स्तंभ यानी कि सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, सर्वाइकल मन्या स्तंभ इसुसु जावे, पान नस्य पुनि कर्म करावे। इनको मैंने ये प्रयोग में दी, भगवान के आशीर्वाद से ये बिल्कुल ठीक हुई। आज आपके सामने है, अब ये स्वस्थ है।